कैसे आप लोग उमीद करते हैं अच्छे होंगे स्वागय था आपका आपके यूटूब जानल टार्गिट भी रमागांद में जैसा कि आपको पता है कि आजकल हम लोग एक्जाम में हुए कोश्चन पेपर क्या कर रहे हैं सॉल कर रहे हैं यस पिछले दस सालों में जितने भ बन सकते हैं या जितने टाइप की कोश्चन अभी तक बने हैं हम लोग सारे के सारी कोश्चन क्या करनें डिसकस कर रहे हैं तो पिछली वीडियो में अगर आपको याद आ रहोगा तो हम लोगों ने नमबर आप कोश्चन की बात करें तो मैं दिखा दूं आपको तो ये हुआ था 16 question solve कियोए थे अगर आप देख सकते हैं तो total 16 question क्या किये थे हम लोगों ने solve किये थे और मैं उमीद करता हूँ कि आप लोगों ने ये वाली वीडियो क्या कर लिए होगी देख लिए होगी अगर नहीं देखिए तो please playlist में होगी या description में मैं link देदूगा description में मैं लिंक देदूँगा आप वहां से जाकर और इसको देख लिएगा okay question paper solve करने से क्या होता है याद रखिए question paper solve करने से आपको ये पता चलता है कि exam में किस type की question पूछे जा रहा है यानि कि फिर आपको पढ़ने का एक तरीका पता चलता है तो question paper देखना बहुत जरूरी है question paper जो होते हैं यह हमें direction देते हैं याद रखिएगा यह हमें क्या देते हैं direction में देते हैं कि हमें अपनी पढ़ाई जो है किस direction में रखनी है अगर आप चुप चाप सिर्फ copy रटते रहेंगे चुप चाप सिर्फ रटते रहेंगे और question paper solve नहीं करेंगे तो याद रखिएगा आप exam में भी question paper solve नहीं कर पाएंगे तो question paper क्या करिए solve करिए और हाँ अगर question paper आप हमारे साथ solve करते हैं तो याद रखिएगा कि आपको question paper के साथ साथ इस से related जितना भी उसका explanation है हम आपको क्या करेंगे समझा देंगे तो यानि कि अगर देखा जाए तो question तो यहाँ आप 16 पढ़ोगे लेकिन याद रखना कम से कम आपका मेरे साथ 50 question क्या हो जाएगा तयार हो जाएगा 50 क्या पू कि जब भी आपको आपके subject से related कोई भी वीडियो डाली जाएगी तो सबसे पहले आपको इसका notification जरूर मिलेगा ओके देखिए हमें करना क्या है जो हमारी strategy है वो क्या है आपके exam से पहले पहले चक करिएगा आपके exam से पहले पहले हमने target क्या बनाया है हमने target ये बनाया है कि जितने भी आपके chapter है यानि कि 5 chapter आपके है इन सभी का exam में आए हुए यानि कि पिछले 10 सालों में जितने भी question आए है वह सारा का सारा क्या करना है solve करना है चाहे वो MC cues हो चाहे वो very short हो चाहे वो short question हो और चाहे वो long question हो यानि कि जितने भी type की question है सारा का सारा हमें क्या करना है solve कराना है okay तो अगर आप साथ बने रहेंगे तो याद रखिएगा आपका फाइदा बहुत होने वाला है okay क्योंकि सारा का सारा unsolved मैं आपको क्या करूंगा solve करा दूंगा पिछे 10 साल की question paper आपके क्या हो जाएंगे solve हो इसके कर रखेंगे okay तो छले यी time waste बीना time waste किये हम लोग क्या करते है नेस question की और आगे बढ़ते हैं तो आपको मैंने बताया कि आपने यह question किया कर रखें है- solve कर रखेंगे अब इसके आगे की question हम क्या करते हैं- solve करते है आज हम दोग दूसरे type के question solve करेंगे, तब पहला question हम लोगी start करते हैं और पहला question क्या है, आप यहां से check करें, हमारा पहला question है the following reaction is an example आप, चेक करिएगा, आपका reaction क्या दिया हुआ NS3 gas react करती है, इसके साथ, oxygen gas के साथ, तो यहां पर product में क्या बनता है, NO बनता है, and plus six molecule of water बनता है check करिएगा, यानि कि when ammonia rate with oxygen, they form NO gas and as to water अब कहने का क्या मतलब है यहां पर पूछा गया है, type of reaction पूछा गया, यहां आप चेक कर सकते हैं यहां पर क्या पूछा गया, type of reaction पूछा गया, क्या है, displacement reaction combination reaction, redox reaction and precipitation reaction check करिएगा, precipitation reaction तो यहां पर देखिए, आपको यह भी बता दूँ मैं, यह आपके basically क्या है, type of reaction there is type of reaction displacement type of reaction, displacement type of displacement reaction, combination reaction and redox reaction and precipitation reaction, displacement combination reaction क्या होता है, combination reaction क्या होता है, याद रखिएगा, when two or more than two substance combined to each other and form a single substance form a single substance they are known as combination reaction तो क्या यह combination reaction का example है, नहीं, क्योंकि यहां पर two substance, two two reactant तो आपसे मिल रहे हैं, लेकिन product भी यहां two बन रहे हैं, जोकि combination reaction में क्या होता है, two two or more than two, two reactant आपसे मिले हैं, या substance मिलें, सिर्फ हो सिर्फ वो एक single product बना हैं, तो उसको बोलेंगे, क्या, उसको बोलेंगे combination reaction बोलेंगे, तो यहां पर combination reaction यहां से क्या कर गई, हड़ गई, अब displacement reaction में क्या होता है, तो displacement reaction में मैं आपको example बता दू, a plus b कोई compound दिया गया है, और इसको क्या कर रहा है, z क्या कर रहा है, इसमें से क्या कर रहा है, या ऐसे कर लेते हैं, जड दिया हुआ है और A प्लस B दिया हुआ अब यहां से क्या करेगा जड यहां से A को यहां से substitute करेगा तो यहां से क्या हो जाएगा A, B हो जाएगा और A यहां अकेले चला जाएगा यानि कि जड ने A की जगह को क्या कर लिया ले लिया यानि कि हम कह सकते हैं कि जड ने A को क displacement reaction की बात करें, तो oxygen क्या कर रहा है, यहां से hydrogen को हटा दे रहा है, चेक करिएगा, oxygen यहां से hydrogen को क्या कर रहा है, हटा दे रहा है, और खुदी उसकी जगा पे आ जा रहा है, तो yes, यह क्या हो सकता है, displacement reaction हो सकता है, यानि कि यह वाला हो सकता है, अब आ गया यह, लेकिन option में क्य पहला और चौथा हो सकता है, दूसरा और तीसरा हो सकता है, पहला और तीसरा हो सकता है, तीसरा और चौथा हो सकता है, यानि कि कहने का मतलब है, कि यहाँ पर जो आंसर है, यहाँ पर इसमें कोई दो रियक्शन, कि इसमें कोई दो इस्टेटमेंट सही है, तब जाके आंसर ब और याद रखियेगा, जहां पर oxygen होता है, वहां पर reduction जरूर होता है, यानि कि सिर्फ और cis oxidation या reduction पॉसिवल नहीं है, दोनों एक साथ होने वाली process है, तो अगर आप देखें तो यहां पर oxygen जाकर करके यहां पर मिल रहा यहां displacement reaction लेकिन oxygen nitrogen के साथ मिल रहा है तो oxidation होड़ा तो जहां पर मैंने बता है जहां oxidation होगा वहीं पर क्या होगा reduction भी होगा तो अब check कर सकते हैं जहां पर oxidation reduction दोनों साथ में पा जाता है उसे क्या बोलते हैं? redox reaction क्या बोलते है? redox reaction बोलते है यानि कि पहला भी सही है और तीसरा भी सही है या precipitation reaction नहीं होगा precipitation reaction अगर होती तो यहाँ पर gas की जगह पे ऐसे नीचे के type में arrow दिखाय जाता नीचे के type पे क्या दिखाय जाता? arrow या यहाँ PPT लिख जा दिया था precipitated यानि कि अब आप देख सकते हैं इसके हिसाब से आप का उंशर का उंशर हो गया? आपसन जो हो गया? c हो गया first and third अब सोच लो अब आप देख सकते हैं कि एक छोटे से question को मैंने कितना ज़्यादा explain कर दिया और explain सिर्फ इसली किया है ताकि आप लोगों को चीज़ें दुबारा जो आप लोगों ने पढ़ रखी हैं वो दुबारा आपको recall हो जाए तो ये फाइदा होता है teacher के साथ question paper solve करने का क्योंकि जब आप अपने आप से question paper solve करते हो तो सिर्फ आप क्या करते हो? टिक करते हो इसका ये होगा इसका ये होगा इसका ये होगा इसका ये होगा लेकिन उसके आसपास की सारी चीज़े आप अच्छे से समझ नहीं पाते हो तो teacher के साथ बने रहोगे तो याद रखोगे हमेशा आगे बढ़ते रहोगे यहां थे question number two की बात करते है आइरन यानि कि लोहा दिया हुआ और लोहे से water क्या कर रहा reaction कर रहा लोहे से कौन reaction कर रहा water reaction कर रहा और जब water gas के form में reaction कर रहा तो yes आपको पता है कि iron के साथ जो water की condition होनी चाहिए कैसी होनी चाहिए steam होना चाहिए याद रखिएगा cold water इसके साथ reaction नहीं करेगा hot water इसके साथ नहीं करेगा यानि कि gas यानि कि wafers के form में जो रहेगा वो इसके साथ reaction करेगा अगर आप लोगों को पता है तो ये बताया क्या होगा कि metal के साथ चेक करिएगा iron क्या है metal के साथ तो metal के साथ water तीन तरह से reaction कर सकता है, पहला क्या होता है, water cold हो सकता है, पहला उसके बाद क्या हो सकता है, heat हो सकता है, hot हो सकता है, और फिर क्या हो सकता है, steam हो सकता है, याद रखिएगा, cold water सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ, reactive metal के साथ, reactive metal के साथ reaction करता है, जैसे, lithium हो गया, potassium हो गया, sodium हो गया, बास तुने रहा है, तो these are reactive, highly reactive elements and they can react with cold water तो यह चीज़े आपको पढ़ाए गए होगे, फिलाल हम बात करते हैं, इसकी बात करते हैं यानि कि यहाँ पर iron की जो reactivity कम है so that यहाँ पर water की जो condition ले गए, यह कैसे ले गई है steam water गया गया, यानि कि अब इसके साथ यह reaction कर रहा, तो जब iron जो है इसके साथ reaction कर रहा, तो अगर आप देखें तो क्या है, यहाँ पर अगर iron की बात करें तो iron क्या कर रहा है, यहाँ से hydrogen को displace कर रहा है, obvious सी बात है, यहाँ से hydrogen गैस क्या कर रहे है निकल रहे है ठीक है और खुदी उसकी जगह पे आ जा रहा है तो अगर अगर type of reaction पूछा जाता तो याद रिखिएगा type of reaction कौन से हो जाती displacement reaction हो जाती कौन से हो जाती है displacement लेकिन type of reaction ना पूछ करके है क्या कुछ है ज़रा देखते हैं हम लोग here statement, देखे यहां पर भी एक से जाधा answer क्या हो ना है सही होना है, एक से जाधा answer क्या होना है, सही होना है तो चछक करते हैं, पहला क्या दिया हुआ, iron, iron metal is getting oxidized, चछक कर येगा, कह रहा है कि joh iron है, वह क्या हो गया है oxygen हो गया है चेक करिएगा iron क्या है oxygen हो गया है बिल्कुत सब् genres statement है क्योंकि iron के साथ fe के साथ कौन आगए है oxygen हो गया है iron से oxygen आगरके जुड़ा है यह condition क्या कहला है oxidizing क्या कहला है बिल्कुत सही है यायनिकि water is getting reduced water is getting क्या है reduce है अब ये reduce क्या होता है अब water is getting reduce reduce क्या होता yes reduce ये होता है कि यहां पर water के मालिक उसके साथ क्या कर गया है यहां से hydrogen क्या कर गया निकल गया है hydrogen यहां से क्या कर गया निकल गया है यानि कि कम हो जाना किसी चीज़ का कम होना क्या कहलाता हैReduce होना कहलाता है तो यानि कि क्या हो गया कमी होना कुबलते हैं Reduce होना reduced होना तब कमी हो गया यहां पर दो एक्टम है एक साथ हुआ करते थे बत Oxygen की वज़ से यहां से Hydrogen को निकलना पड़ागा Reduce होना पड़ागा यानि कि ये statement भी सही है और यह statement भी क्या है, सही है, अब देखिएगा, next बात करते हैं, water is acting as reducing agent, water is acting as reducing agent, and water is acting as oxidizing agent, तो याद रखिएगा, यहाँ पर गर में बात करूँ, तो water is acting as oxidizing agent, क्यों oxidizing agent है, देखें, oxidizing agent क्यों होते हैं, oxidizing agent होते हैं, वो जो oxygen ले करके आते हैं, oxygen ले करके आने वाले element, यानि कि क्या है oxidizing agent है क्यों यूँकि अगर water में oxygen ना होता तो यह इसको दे पाता नहीं दे पाता यानि कि यह water को oxygen को लाने वाला agent है इसलिए इसको क्या बुलोगे oxidizing agent बुल दोगे तो सोचो अब तुम्हारा पहला हो गया पहला हो गया दूसरा हो गया और कितने अच्छे से सारी शीज़े explain की जा रही है, इससे तुम्हारा label बढ़ जाएगा, याद रखना, which of the following are, combination reaction, तो आप ही मैंने बताया है, combination reaction क्या होता है, कि जब two substance आपस में मिलें, a plus b आपस में मिलें, और वो क्या बनाएं, सिर्फ और से single substance बनाएं, तो combination reaction कहलाएगा, तो यहाँ देखो, one and two, दोनों मिल करके सिर्फ एक बना रहे है, yes, example combination है, यह combination नहीं है, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, इसमें क्या हो रहा, एक single substance reaction करके, क्या बना रहा है, दो चीज़े बना रहा, तो यह तुम्हारा combination नहीं है, यह तुम्हारा decomposition reaction है, decomposition में क्या होता है, चकलो अभी हो सकता, आगे पूछा जाए, कोई एक single substance होगा, कोई एक single substance होगा, और जब reaction होगी, तो वह दो या दो से अधित चीज़ों में क्या कर जाएगा, compound में तूट जाएगा, इसको बोलते हैं, decomposition बोलते हैं, क्या बोलेंगे, decomposition बोलेंगे, याद रखना, तो पहला answer हो गया, और यह नहीं होगा, दूसरे में भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर दो चीज़े आपसे मिल गर कर के, दो चीज़े बना रहे हैं, तो यह भी combination नहीं होगा, अब आज़ा, चौथे की बात करो, तो CAO plus क्या हो गया, water हो गया, और यह आपसे मिल गर कर के, सिर्फ एक चीज़े बना रहे हैं, that is calcium hydroxide, यानि कि अब यह भी तुम्हारा answer हो गया, यानि कि पहला और चौथा, कहां दिख रहा है तुम्हें देखो, पहला और चौथा कहा है, तो आप तुम्हारी साब से ए वाला answer सही है, ओके, देखो कितना मज़ा रहा, ओके, आब आज़ाओ, next reaction की बात करो, यहां देखो, मज़ा बहुत आएगा, और A को ऐसे खुला छोट दिया जाएगा, कि जाओ बेटा, जहाँ जाना, वहाँ जाओ तुम, ओके, तो यानि कि, Z ने A की जग़ा को ले लिया, या हम कह सकते हैं कि, Z ने A को डिस्प्लेस कर दिया, तो this is an example of displacement reaction, तो चक करते हैं, कौन का है displacement reaction का example है, अगर आप देखें, तो यहाँ पर यह reaction देखें, जड़ेन Cu को उसकी जग़से हटा रहा है, जड़ेन S O 4 बना रहा है售, और Cu अकेले हो जा रहा है, यह displacement reaction का example है, यह displacement reaction का example है अब आप तुम देख लो यह वाला यहाँ पर दो substance आपर सो मिल रहे है A plus B और एक single substance बना रहे है तो क्या यह displacement reaction है नहीं यह combination reaction है तीसरा वाला क्या है combination reaction है यह से no तीसरा वाला क्या है तुम्हारा combination reaction है अगर तुम चेक करो तो यह तुम्हारा displacement हो गया और यहां से carbon क्या कर रहा है यहां से अगर देखो तो यहां से तुम कह सकते हो question number 4 में तुम्हारा जो सही होगा कौन सा सही होगा यह सही होगा ठीक है यहां पर अगर अब देखो तो यहां पर carbon क्या कर रहा है यहाँ पर इसके साथ oxygen इसके पास आ जा रहा पी को छोड़ दे रहा है यहाँ पर भी कह सकते हैं O का क्या हो गया displacement P यहाँ से C का क्या हो गया PB का क्या हो गया displacement हो गया यानि कि तुम्हारा example कौन हो जाएगा फर्स्ट और सेकिट तुम्हारा example हो जाएगा सोचो आंसर कहा है फर्स्ट और सेकेंड आंसर कहा है अब सोच करते हैं तो B B will be the right answer अब आजाओ next बात करते हैं क्या है lead nitrate on heating gips यानि कि lead nitrate का formula क्या होता है तो आपको पता है PB PBNO3 का whole toys ठीक है यह तुम्हारा क्या है lead nitrate है तो याद रखनो बताया जा रहा है कि जब lead nitrate as a compound को क्या किया जाता है जलाया जाता है चीक है तो जलाने पर क्या होता है वह colorless flame देता है वह yellow precipitate देता है वह smell of burning sulfur देता है या brown flame देता है तो याद रखना ये question बड़ा अच्छा है याद रखना ये question बड़ा अच्छा है जब भी तुम्हें lead nitrate को क्या करोगे जब भी तुम इसे heat करोगे इसे जलाओगे तो याद रखना इसमें से जो धुआ निकलेगा वह कैसा होगा brown color का होगा चेक करो कैसा होगा brown color का होगा याद रखना lead nitrate को चेक करो lead nitrate मानलों एक compound में एक तुमने टेस्ट्व में लिड नाइट्रिण लिया और उसको तुम क्या करर रहा हो तो यहां से जो धुवा निकलेगा याद रखना यह धुवा कैसा होगा Brown ब्राउन कलर का होगा, कैसा होगा, Brown Flume होगा, Begin雕म होगा कौन सा reaction ऐसा है जो displacement reaction देगा तो आज ओ, sodium chloride solution and copper metal solution, जहां से देखो, copper metal लिया गया है और sodium chloride लिया गया है, आप तुम्हें इसके लिए क्या याद होनी चाहिए, ECS याद होना चाहिए, ECS याद होना चाहिए, अब ये ECS क्या है, तो E for electro, C for chemistry, ठीक है, electro chemical, C for chemical और S for series, ECS मतलब ह होता है, electro chemical series होता है, क्या याद होता है, electro chemical series होता है, अब मैं तुम्हें बता दू, यहां कहा क्या जा रहा है, पहले बाले में कहा जा रहा है, कि copper reaction करता है, किसके साथ, C for chemical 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 कि जो copper है वह reaction करता है किसके साथ agno3 के साथ reaction करता है चीक है तो इसमें कहा जा रहा कि कौन सा displacement reaction का example है कौन सा displacement reaction का example है तो यानि कि याद रखना तुम लोगों को मैं बता दूँ यहाँ पर ध्यान से समझो आप लोग यहाँ देखें कि जो top की element होते है वह नीचे की element को displace कर सकते है याद रखना बढ़ जो नीचे की element होते है वह top की element को substitute नहीं कर सकते है यैनि कि reactivity यहाँ पर देखो कि reactivity जो है ध्यान से समझो मेरी बात को यहाँ पर देखो आपको यह भी याद हो जाएगा तैयार हो जाएगा, याद रखिएगा, यहाँ पर मैं बता दूँ आप लोगों को, समझा दूँ मैं आप लोगों को, मजा आएगा आप लोगों को, देखें यहाँ पर, ध्यां से देखेगा, कॉपर की जो reactivity है, सी यू की जो reactivity है, सोडियम से क्या है, कम है, यानि कि जो सोडियम है, more reactivity than क्या है, सी यू है, और मैं बता दूँ, जो alimunium है, उसकी reactivity mg से क्या है, कम है, और यहाँ पर मैं बता दूँ, जो ag है, उसकी reactivity fe से क्या है, कम है, सुचो, इन सब की reactivity क्या है, कम है, तो यह इस compound से, यानि कि CU यहाँ से NA को नहीं अटा सकता, AL यहाँ से MG को नहीं अटा सकता, AG यहाँ से FE को नहीं अटा सकता, क्योंकि यह क्या है, यह less reactive element है, ठीक है, जो यहाँ पर इनको हटा नहीं सकते, बढ़ हाँ, जो CU है, वह AG से, जो CU है, वह AG से क्या है, more reactive है, तो यानि कि CU अब क्या कर क्या हो जाएगा, copper, plus agno3, जब आपस में यह reaction करते हैं, तो यहां से क्या बन सकता है, cu ag, cu no3, plus ag, यानि कि अब यहां से देखो, copper ने ag को displace कर दिया, so you can say that, this is the example of displacement reaction, अब आजाओ, next questions की बात करते हैं, मजा आ रहा होगा, ठीक है, ओके देखिए दा, burnim, ठीक है, borium chloride दिया हुआ, क्या दिया हुआ, barium chloride दिया हुआ, चक करिएगा, barium chloride दिया हुआ, तो barium chloride, यानि कि, barium chloride on reacting with ammonium, ammonium sulfate, farm barium sulfate, farm barium sulfate, and ammonium chloride, देहां से देखो, barium sulfate, be, be, cl2, reaction करता है, किसके साथ, ammonium sulfate, NH4, NH4 का whole twice, NH4 का whole twice, plus SO4 के साथ, reaction करता है, ठीक है, यानि कि, barium chloride, get react to, ammonium sulfate, ammonium sulfate, and ammonium chloride, ठीक है, और यह क्या बनाता है, तो आप आपको पता है, कि यह minus हो जाएगा, यह plus हो जाएगा, यह minus हो जाएगा, और यह plus हो जाएगा, तो यहाँ क्या बनेगा, NH4, CL बनेगा, इसको balance कर देंगे, plus यहाँ बनेगा, BESO4 बनेगा, यह question आपका बनेगा, अब question क्या है, barium chloride on react in with, barium chloride on react in with, ammonium, ammonium, ठीक है, ammonium sulfate, and farm, barium sulfate and ammonium chloride, which of the following, which of the following, correctly represent the type of, type of the reaction involved, तो अब आप तो हम यहाँ से कह सकते हो, यहाँ से देखो, यहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ से समझना, यहाँ से देखो, यह भी salt है, और यह भी salt है, एक salt, दूसरे salt को क्या कर रहे हैं, यहाँ से displace कर रहे हैं, BE ने NH4 को displace कर दिया, और हम कह सकते हैं कि SO4 ने, CL2 को यहाँ से displace कर दिया, यानि कि इस तरह के displacement को क्या बोलते हैं, double displacement बोलते हैं, क्या बोलते हैं, double displacement बोलते हैं, याद रखना, तो कौन से reduction है, double displacement हो जाएगा, लेकिन अभी देखो, यहाँ पर option जो है, दो option दिया हुआ, तो चौथा option तो तुम्हें मिली गया, चौथा option मिल गया, चौथा option मिल गया है, अब उसके बात दिखते हैं, कौनसा option और सही होगा, और याद रखना है, यहाँ पर क्या बनेगा, precipitate भी बनेगा, तो इसको तुम लोग क्या बोल सकते हो precipitation reaction भी बोल सकते हो, इस हिसाब से जो answer सही होगा, कौनसा सही होगा, डी सही होगा, अब आजाओ, next बात करते हैं, electrolysis of water is a decomposition reaction, यानि कि water का जो कराय जा रहा, electrolysis कराय जाता है, electrolysis of water is a decomposition reaction, कौन सही होगा, decomposition reaction, the mole ratio of hydrogen and oxygen gas liberated, ठीक, liberated, during electrolysis of water is सोचो, यह तुमारा क्या दिया हुआ, water दिया हुआ, क्या दिया हुआ, water और इसकी क्या हो रही है, electrolysis हो रही है, तो जब इसकी क्या हो रही है, electrolysis हो रही है, तो अब आपको पता है, कि जब यहाँ पर hydrogen अलग हो जाएगा, और oxygen क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, तो hydrogen य गया की नहीं है, बिल्कुल गया होगा, अब आते हैं, next questions की बात करते हैं, that is very interesting, next question कौन सा हो सकता है, बहुत ही interesting हो सकता है, अगर आप देखें, क्या दिया हुआ, in the double displacement reaction, याद रखेंगा double displacement reaction में क्या होता है, यानि की कैटाइन और अनाइन दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपलेस करते हैं, यानि की दोनों, कैटाइन भी रिपलेस कर रहा है, इसलिए इससे क्या बोलते हैं, double displacement reaction बोलते हैं, याद रखेंगा, क्या दिया हुआ, in the double displacement reaction between the aqueous potassium iodide, aqueous potassium iodide ये लेज़े, potassium iodide और कैस अब सोचो, a low precipitate of lead iodide is obtained, अब क्या बना है, पीवी, अब आपको पता है, ये minus और ये plus, ये minus और ये क्या हो जाएगा, पीवी क्या हो जाएगा, प्लस, और पीवी में क्या होगा, प्लस 2 का चार्ज होगा, क्योंकि यहां पर देख सकते हैं, यहां क्या बनेगा, यहां क्या बन रहा है, lead iodide का precipitate बन रहा, precipitate का sign ऐसे होता है, नीचे arrow की रूप में क्या कर देते हैं, दिखा देते हैं, this is precipitate, तो यहां क्या हो जाएगा, precipitate of lead iodide is formed, चीक है, अब आगे देखो, ये reaction आपको दिख रही होगी, while, आगे दिख नहीं रहा मुझे, तो इसको मिटाना पड क्या नहीं है, यानि कि PB, मानले जिए PBNO3 आपके पास, PBNO3 का whole twice नहीं है, lead nitrate नहीं है, तो KI के साथ reaction कराने के लिए, potassium iodide के साथ reaction कराने के लिए, आप कौन से चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, तो यहां क्या था, lead nitrate था, तो lead nitrate की जगए पे, lead acetate नहीं ले सकते हैं, ammonium nitrate ले सकते हैं, यानि कि अगर आगा अब देखें, तो KI, प्लस ammonium, ammonium nitrate, NH4 का क्या ले सकते हैं, NO3 ले सकते हैं, तो फिर से देखें यहां पर क्या बन जाएगा, फिर से आपको ही बन जाएगा, क्या, ammonium iodide बन जाएगा, और sodium plate का formula, BeCl2, and, और कैसा है, aqua solution है, तो यानि कि AQ, किस के साथ reaction करता है, sodium sulfate के साथ, आपको पता है, Na2SO4 के साथ, यह reaction करता है, on mixing together, जब दोनों को mix, mix किया जाता है, farm, farm and precipitate data of barium sulfate, तो अब obvious ही बात है, यह minus तो यह plus, और यह minus तो यह plus, तो आपको पता ही है, यहां पर क्या बनेगा, BeSo4 बनेगा, और प्लस, Na got with Cl, प्लस क्या बनेगा, 2 NaCl बनेगा, ओके, क्या बनेगा, 2 NaCl बनेगा, तो अब आपने क्या बर दिया, barium sulfate, कहरा कि, which of the following can be used in the place of sodium sulfate, तो sodium sulfate की जगर पे कहरा है, इस reaction को, जैसे आपने barium chloride से reaction कराया है, तो sodium sulfate से ना करा करके, और कि इससे आप reaction करा सकते हैं, तो very simple, यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अब इससे अदासां क्या हो सकता है, तो अगर आप देखें, तो sodium sulfate अगर आपको नहीं मिल रहा है, अगर lab में sodium sulfate नहीं मिल रहा, तो obvious सी बात है, इसकी जगापी आप क्या ले सकते हो, potassium sulfate ले सकते हो, aluminium sulfate ले स अगला question करते हैं, which of the following on heating, give two colorless gas, कह रहा कि कौन ऐसा है, जिसको heat करोगे, तो colorless gas देगा, heating give two colorless gas, जब उससे heat किया जाता है, तो कौन सा colorless gas देता है, याद करना, अभी तो lead nitrate वाला formula आपको मैंने बताया है, PBNO3 मैंने बताया है, जब इससे heat किया जाता है, PBNO3 को चेक करो PB, PBNO3 को अगर heat किया जाएगा, आपको पता है, यह क्या देता है, brown color देता है, कैसा color देता है, brown color देता है, याद रखेगा, calcium carbonate भी क्या होता है, lead nitrate देखी फिर से हो गया, और calcium carbonate यह क्या हो गया, दोनों दिया हुआ, यह क्या है, यह भी क्या है, color देते है, याद रखना, इसका answer कौन सा हो जाएगा colorless gas कौन सा देगा तो याद रखना फेरस sulfate क्या होता colorless gas देता यह थोड़ा तुम्हें याद करने वाली है फेरस sulfate क्या देगा colorless solution या colorless flame देगा याद रखना colorless gas देगा अब आजाओ question number 12 की बात करते है when fats and oil gets ठीक है rancid ok fats और oil क्या होते है इनके rancidity आपने पढ़ा है क्या पढ़ा है rancidity पढ़ा है ठीक है rancid कहरा है कि which of the following statement is false कौन सा statement false है कहरा है कि जब fat और oil यानि कि जो हमारा खाना है fat और oil जिसमें use हुआ है ठीक है जब उसमें rancidity हो जाती है यानि कि rancidity in this sense खाने का खराब होना क्या हो जाएगा food become unfit for eating यानि कि जो खाना है वह क्या हो जाएगा unfit for eating हो जाएगा ठीक है ओके तो ये बास सही है ठीक है जब क्योटन ने क्या पुछा false पुछा है क्या पुछा है false पुछा है इसमें गलत है तो पहला statement सही है yes food become unfit for eating दूसरा question क्या है fats and oils have unpleasant smell yes आपने देखा होगा कि घर में सबजी बनी है या कोई भी सबजी बनी है मसालेदार सबजी बनी हुई है जिसमें oil और fats का यह मतलब oil और चीजों का यूज किया गया है आपने देखा होगा कि उसमें से इसमें लाने लगती है सुमने के बाद तो यह भी सही है कि जब उसमें rancidity हो जाएगी तो उसमें से क्या हैगी unplecent इसमें लाएगी यानिकि उसमें से खुसबू आने लगेगी खुसबू इंदर सेंस तो उसमें unpleasant test भी हो जाएगा, यानि कि अब देखो आपका, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, उनने पुछा क्या गलत है, तो अब आप देखो, only fats and oils get oxidized, therefore they can be eaten and they have pleasant smell, देखो, कह रहा है कि pleasant smell, मतलब हो बहुत ज़्यादा खुसबू वाला, मतलब pleasant smell मतलब होता है, अच्छी खुसबू, यानि कि जब खाना खराब हो जाएगा, तो उसमें अच्छी खुसबू आएगी, सोचो कितनी वड़ी गदारी की बात कर रहा है, यानि कि कभी खाना लेना तुम लोग खाना, तो यहाद पर क्या हो जाएगा, डी वाला question क्या हो जाएगा, गलत हो जा यानि कि metal को खराब करने की process क्या कहलाएगी, corrosion कहलाएगी, अब अगर आप देखें तो कह रहा है कि false statement, देखो, थोड़ा सा घुमा दे रहा question को, false statement regarding to corrosion, यह नहीं पूछ रहा, सही statement नहीं पूछ रहा, कह रहा है कि 4 statement मैं दे रहा हूँ, अब बताओ इसमें से corrosion के बारे में क call the rusting, बिल्कुल जब iron पे corrosion, यानि कि iron पे corrosion मतलब होता है, जंग लगना, क्या होता है, जंग लगना, और जब iron पे जंग लगता है, तुसको क्या बोलता है, rusting बोलते है, यानि कि यह भी question क्या है, सही है, आगया हो झाओ, रusting of iron is a redox reaction, रusting of iron क्या है, redox reaction है, उसके बाद, गुरोजन की वज़े से मेटल जो होते हैं, उसमें कोई हान यी नहीं पहुची है, गलत जबाब बिल्कुल क्या है गलत जबाब है आप सोचते हैं यानि कि ये कोश्चन क्या है गलत कह रहा है सोचो सोचो अगर हलका फुलका पढ़के जाओगे तो कोश्चन तुम लोग कर नहीं पाओगे चीक है, कि तुम लोग कंफ्यूज हो जाओगे कि आखिर कहना क्या है चाह रहा है लेकिन जब कोश्चन पढ़ रहे हो, तो अब आप लोगों को समझ में आ रहा है कि मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आगे बास वामें ठीक है, तो अब कोश्चन हम लोगोंने कितने solve कर तो फिर आप क्या करोगे, आपको देखने में दिक्कत होगी, दिक्कत क्या होगी, मतलब एक सिटिंग में बाट करके अगर आप चाहें, तो कितने दो-दो गंटे की वीडियोस देख सकते हैं, लेकिन अब इतना ज़्यादा आपके अंदर पढ़ने की efficiency कहां पर है, तो अभी क्या करते हैं, ये चीज़े मैंने करा दिये हैं, अब आप लोगों ने देख लिया होगा, कि आपने सिर्फ 13 questions दो किये हैं, लेकिन लगातार आपको मैंने कितनी बाते बाते बटा डाली हैं, सोचो, धीरे-धीरे आपका chapter क्या हो गया, तैयार हो गया, धीरे-धीरे आपका chapter क्या कर जाता है, इंक्रीज कर जाता है, ओके, तो चलिए, मिलते हैं, नेक्स वीडियो में, अच्छा, जाने से पहले, अगर आपने चैनल को अब तक सस्क्राइब नहीं किया, तो प्लीज इसे सस्क्राइब कर दें, ओके, क्योंकि इसी तरह से मैं अच्छे-अच्छे question करा और पूरा का पूरा, जो five chapter आपका है, with question paper मैं सारा का सारा solve करा दूँगा, बस तुम exam चले जाना देने के लिए, आपके पूरे की पूरे marks आ जाएंगे, ओके, अच्छा, एक चीज और, इतनी सारी चीजे देखने के बाद, अगर अब तक चैनल को like नहीं किया है, तो क्यो इतने आप से पूछो, इतने आप से पूछो कि तुमने चैनल को like, मतलब video को like क्यों नहीं किया है, तो नहीं किया, तो अभी कर दो, okay, चलो, मिलते हैं next class में, तब तक के लिए पढ़ते रहो और बढ़ते रहो, thank you so much watching this video.